नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं मकर राशि के जातकों के बारे में और उनके जीवन में घटने वाली कुछ घटनाओं के बारे में जो कि मार्च से दिसंबर के बीच में मकर राशि के जातकों के जीवन में घटने वाली है। इसे आप एक तरह की भविष्यवाणी भी कह सकते हैं इनके लिए। और तो इसके बारे में जानने के लिए बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, क्योंकि अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके जो भी बुरे प्रभाव इस अवधि में मकर राशि के जातकों के जीवन के में आने वाले हैं उनसे भी वो छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और जानते हैं इन घटनाओं के बारे में। तो सबसे पहली घटना की अगर बात की जाए तो मार्च और अप्रैल में आपके अंदर आत्मविश्वास बहुत रहेगा, साथ ही साथ आप इस अवधि में अत्यधिक रोमांटिक भी रहेंगे और आपको आपका जो प्रेम प्यार है इस समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है। परंतु आपके अंदर इस अवधि में गुस्सा बहुत रहेगा जिसकी वजह से आपको नुकसान हो सकता है। तो अगर आप अपने गुस्से पे कंट्रोल रख पाएंगे तो ये मार्च और अप्रैल का महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि अपने कॉन्फिडेंस, अपने आत्मविश्वास के दम पे आप बहुत सी चीज़ें अचीव कर पाएंगे मार्च और अप्रैल में। अब दूसरी घटना की अगर बात की जाए तो मिड अप्रैल से मिड जून के बीच में आप अपने कार्य क्षेत्र और व्यापार में बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं। इस बात को याद रखिएगा, मिड अप्रैल से मिड जून के बीच में आप जो भी डिसीजन लेंगे अपने कार्य क्षेत्र में या व्यापार की बढ़ोतरी के लिए, उसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। और हो सकता है यहाँ पे आपके कार्य क्षेत्र में आपके जो सीनियर्स हैं वो आपके काम को अप्रिशिएट करें, रिकॉग्नाइज करें, जिसका भी आगे चल के आपको फ़ायदा मिल सकता है। तीसरी घटना की अगर बात की जाए तो इस पूरे वर्ष आपकी वाणी बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रहने वाली है, जिसके बल पर आपको करियर और व्यापार में अच्छी तरक्की मिलेगी। बाकी चौथी घटना की अगर बात की जाए जो इस वर्ष घटने वाली है, तो इस पूरे वर्ष आपकी बुद्धि बहुत तेज रहेगी, आपके पास हर चीज़ का ज्ञान होगा, जिसकी वजह से कोई भी इंसान आपका फ़ायदा नहीं उठा पाएगा, आपको बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा किसी भी चीज़ में, क्योंकि आपके पास हर क्षेत्र का ज्ञान रहने वाला है इस अवधि में। पांचवी घटना की अगर बात की जाए तो पूरे वर्ष आपको चीज़ों को लेकर थोड़ी सी असंतुष्टि रहेगी। आपके सारे कार्य अच्छे होंगे, परंतु फिर भी उन कार्यों को लेकर आपके मन में कहीं ना कहीं डर और असंतुष्टि का माहौल रहेगा। आप डर डर के काम करेंगे कि अगर ऐसा हो गया तो क्या हो गया, वैसा हो गया तो क्या होगा, परंतु आपके का, सारे कार्य अच्छे से होंगे, अच्छे से पूरे होंगे, आप बिना वजह ही डरेंगे और ये पूरे वर्ष आपके साथ रहने वाला है। तो कोशिश कीजिएगा इसके ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल करने की। अब छठी घटना की अगर बात की जाए जो कि इस अवधि में हो सकती है, तो जुलाई के बाद आपके अंदर थोड़ी ज़िद, अकड़ बढ़ जाएगी और आपका स्वभाव जो है थोड़ा सा अड़ियल और चिड़चिड़ा हो जाएगा, जिसे आपको थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं अपने प्रियजनों से।
तो ये जुलाई के बाद इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान रख के चलिएगा कि आपको बेवजह जिद और अकड़ नहीं दिखानी है, ना ही आप अपने आप को अड़ियल स्वभाव का बनाना है, क्योंकि इससे आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं। अब अगर सातवीं घटना की बात की जाए तो मई से पूरे वर्ष जो लोग विवाह के लिए परेशान हैं, जिनको अच्छे रिश्ते नहीं आ रहे हैं, तो ऐसे लोगों को अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे मई के बाद से। और जो लोग फैमिली प्लानिंग कर रहे थे काफ़ी समय से और उन्हें सफलता नहीं मिल पा रही थी, तो इस अवधि में उन्हें सफलता मिलने के पूरे योग बनते दिख रहे हैं। तो ये घटना भी आपकी मई के बाद जो है पूरे वर्ष में कभी भी हो सकती है, इसके लिए आपको बस प्रयास करने की ज़रूरत है। और आठवीं घटना की अगर बात की जाए तो जो लोग मार्केटिंग, टूर एंड ट्रैवल्स और ऐसा कोई काम करते हैं जिसमें आपको मार्केट में रहना पड़ता है, उन्हें यहाँ पर बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता हुआ दिख रहा है। आपको नए क्लाइंट मिलेंगे और आप इस अवधि में कुछ नया भी सीखेंगे जो कि आगे चल के आपके करियर में आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। तो ये थी आठवीं घटना। और अगर नौवीं घटना की बात की जाए तो इस पूरे वर्ष आप करियर को लेकर कोई बहुत बड़ा डिसीजन ले सकते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सिद्ध होगा। कहीं पर आप लंबे समय से काम कर रहे थे तो वहाँ से निकल सकते हैं और किसी अच्छी नौकरी में जा सकते हैं। आप जिस नौकरी में अपने आप को बहुत फंसा सा फील कर रहे थे और काफ़ी लंबे समय से बिना किसी नई अपॉर्चुनिटी के वहाँ पे बस काम करते जा रहे थे, बिना किसी अच्छे इंक्रीमेंट के या पद प्रमोशन के, तो आपको यहाँ पे फ़ायदा मिल सकता है और आपकी लाइफ में एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आ सकती है जिसे आप ग्रैब करके आगे बढ़ सकते हैं। तो ये डिसीज़न आप अपनी जो कार्य क्षेत्र में है वो ले सकते हैं, जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित होगा। अब जैसा मैंने बताया था कि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिसे करके आपके जो राशि है उसके ऊपर जो इस अवधि में नकारात्मक प्रभाव आने वाले उससे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको रोज़ाना शनि देव का बीज मंत्र सूर्यास्त के पश्चात 108 बार जाप करना है। साथ ही साथ आपको हनुमान चालीसा का पाठ रोज़ाना करना है। अगर आप सिर्फ ये दो उपाय करते हैं तो जो भी बुरे प्रभाव आने वाले हैं उनसे भी आपको मुक्ति मिल सकती है और आप अपने जीवन को और अच्छा बना सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।